Hello Everybody, Welcome to Divinely Guided 7777 कैसे हैं आप सब लोग? मैं आगई हूँ एक फ्रेश रीडिंग के साथ और ये रीडिंग मैं अपने चैनल पर पहली दफा करने जा रही हूँ कि लाइफ ने आपको क्या अच्छा और क्या बुरा एक्सपिरियंस दिया ठीक है? मैं अपने चैनल पर डिसिजन से रिलेटिट ये रीडिंग कर चुकी हूँ ये लाइफ गुड और बाद डिसिजन बट नाव एम गिविंग ये रीडिंग और कि आपको लाइफ ने अभी तक ओन गोइंग सिच्वेशन में आपके अच्छे एक्सपिरियंस क्या रहे और आपके बुरे एक्सपिरियंस क्या रहे ठीक है? और एबरी एरिया से लेने की कोशिश करेंगे हो सकता है कि ये रीडिंग लंबी भी हो जाए और हो सकता है ये रीडिंग बहुत जल्दी भी खतम हो जाए यह हर एरिया से चेक करने के लिए है तो इसमें लव लाइफ भी चेक करेंगे, सोशल लाइफ भी चेक करेंगे, इसमें वर्क लाइफ भी चेक करेंगे, एक्सपीरियन्स, कॉलेज लाइफ, everything, I mean you know it's going to be a detail reading, पहले बता रहे हैं, ठीक है, तो जो लोग मेरी detail reading से irritate होते हैं, पहले ही माजरत आप ना देखिए, और जिन लोग को detail reading पसंद है, तो यह आपके लिए reading होगी, ठीक है, without any further delay, यह timeless, general और collective reading होगी, जब कभी भी आपकी नजर से गुज़रेगी, तो यह आपका उस्वपका message होगा, और देखते हैं जनाब, आपकी life के good और bad experiences, ठीक है, चलि लेते हैं, relax हो जाएए, calm down हो जाएए, बिल्कुल deep breath लीजिए, और इत्मिनान से reading देखिए, और देखिए कि यह आप से resonate अगर होती है, तो like का button प्रेस कर देए, और आप चाहते हैं कि यह reading कोई और भी देखे, वो भी enjoy करे, और वो भी entertain हो, और वो भी guidance ले, तो इसके साथ वीडियो को share कर दीजगा, ठीक है, let's start, shuffle अच्छा सा हो गया है, सबसे पहले, यहाँ पे मैं spread करूँगे आपके life के good decision, और यहाँ पे मैं share करूँगे आपके life के worst decision, ठीक है, decision कहीं, sorry, experiences, sorry, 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 please guide me, मेरे viewer की life के अच्छे experience, मेरे viewer की life के अच्छे experience, please, मुझे guide कीजिए, मे reviewer की life के अच्छे experience, इन्ही कार्ट पहले ही आगे था, one, two and three, और bottom of the deck पे one, two and three, ठीक है, mutual बाज में check करेंगे, five of swords, six of cups, judgment, all right, अच्छे जियाब की life के good decisions, experience, मैं क्यों decision बार बार बोल रही हूँ, आपकी life का अच्छे experience, सबसे पहले तो ये बता दूँ कि यहाँ पर air sign बहुत strong है, और water sign cancer scorpio pisces, आपकी life के अच्छे experience में सबसे बड़ी बात ये कि आपने childhood से काफी trauma देखा है, आपने childhood से काफी family drama देखा है, एक disputed और एक disturbed और हो सकता है आप एक single parent child भी हो, उसके लावा भी ये तमाम चीज़ें होते हुए भी आपने अपनी जो family की base और अपनी family का बच्छपन से लियावा एक norm और एक tradition जो है, उसको आपने कहीं पर भी नहीं छोड़ा, knowing the fact कि आप एक disturbed family से थे, knowing the fact कि आप एक single child भी हो सकते हैं और आपका बच्पन कोई अच्छा नहीं गुज़रा हो, लेकिन जो कुछ आपने बहुत early age में देखा, उसको आपने अपने पले से बांद लिया, and then you made a path, आपने एक रास्ता बनाया अपने लिए कि मेरी जिन्दगी की journey ये होगी, आपने बहुत हद तक अपने लिए जिन्दगी वो बनाई है, जो आपका सबसे अच्छे experience रहा है, कि आपने अपनी ही नई जिन्दगी बनाई है, आपने अपनी जिन्दगी के फैसलों में अपनी intuitions को बहुत strongly use किया, आपने जो चीज बच्पन से देखी, सुनी, समझी, आपने उसको अपनी gut feeling में convert किया, and you are doing good in your life right now, आपको कभी-कभी अपने childhood traumas याद जरूर आते हैं, अपने बच्पन के वो बुरे दिन, वो बुरी यादें, अफेक्ट जरूर करती हैं और आप अभी भी उसकी search में और उसकी खोज में और उसकी तलाश में अभी भी हैं, कि वो जो बच्पन की महरूमिया थी, वो जो family disputes थे, अब आप उनको बहुत अच्छी तरीके से समझने भी लगे हैं, for example, आपके parents के दर्मियान कोई अखिलाफ होगा, आपके parents बहुत different lifestyle के लोग होंगे, आपके parents अपनी ही family में बहुत different होंगे, आपके collectively पूरी family बड़ी ज toxicity आपने बहुत बच्पन से देखी और आप बच्पन से इन तमाम चीजों को sense और notice करते थे, आपने जगड़े अपने कम दूसरों के जादा notice की हैं, दूसरों के जादा देखे हैं, और उस point of view से आपने अपनी जिन्दगी को बहुत neat और clean और बहुत transparent रखा है, उस transparency में आ आपके कुछ बच्पन के अच्छे दोस्त, आपके कुछ बच्पन के अच्छे cousins, आपके बच्पन के कुछ बड़े जिनको आपने अपना role model बनाया, आपने हर एक experience से कुछ ना कुछ सीखा और उस सीखने के बाद आपने अपनी journey को set किया, तो आपकी life का experience ये जरूर अच् या आपकी जो भी extended family है चाहे वो social circle में हो या work place पर हो आप उसके लिए काफी guarded रहते हैं और आपको ये लगता है कि वो तमाम odds जो के मुझे बचपन में मिले जो मैंने बचपन में experience के मैं उनको किसी हद तक किसी के उपर ना आने दूँ और अगर कोई इस से गुजर रहा हो तो मैं उसको समझा सकूँ कि इसका तस्वीर का दूसरा रुख क्या होगा तो आप अगर देखा जाए आपकी जिन्दगी का जो बुरा experience रहा आपने उसको ही अच्छा कर दिया क्योंकि जब बच्पन में आपके साथ ये बुरे experience हो रहे थे तो आपको उस वक्त समझ नहीं थी लेकिन आपने जिस तरीके से उनको जमा जोड़ करके एक money box में उन तमाम experience को जमा किया है उस से अब आपकी जिन्दगी बहुत अच्छी आपके अपने मतादब मताबिग आप बहुत पास्ट में भी रहते हैं आपको बहुत नौस्टेलजिया भी होता है और आपको उन यादों में रहना अच्छा लगता है बिकॉस उस वक्त में चाहे आप उन वक्त को याद करके रोते भी क्यों नहों आपको अच्छा लगता है और सबसे इंपॉर्टन बात आप बहुत अरली एज में महबत में पड़े और उस early age में महबच जो आपको हुई उसका experience आपको बहुत ही अच्छा लगता है आपको एक हद तक बहुत फखर महसूस होता है कि मैंने जिससे महबच की मेरी जो selection थी वो दुनिया का best person है चाहे वो अभी हो आपके साथ या ना हो क्योंकि six of cups से मुझे लग रहा है कि आपके साथ अभी वो नहीं है लेकिन आपको उस शक्स की जब भी याद आती है टोटके आती है because आपको वो इनसान दुनिया का सबसे खुबसूरत तरीन सबसे अच्छा इनसान इसले भी लगता है क्योंकि आप अपनी चॉइस में बहुत मगरूर है आपको लगता है जो आप चीज़ सेलेक्ट करते हैं वो best होती है और वो best उसको कोई claim भी नहीं कर सकता कि वो बुरी है क्योंकि आप selection ही best करते हैं तो आपकी life की अच्छा experience तो ये है लेट सी आपकी life का बुरा experience Seven of Wands Knight of Pentacles ये love की तरफ जा रहा है Knight of Wands Knight of Wands और Knight of Pentacles and Seven of Wands Aries Leo Sagittarius Aries Leo Sagittarius and Taurus Virgo Capricorn ठीक है आपने आपकी जिन्दगी का बुरा experience ये है कि आपने बहुत ही ऐसे लोगों के लिए जंगे लड़ी हैं जो इतनी अपनी आउकाद के थे भी नहीं और उन्हों ने भी आपको पे बैक और वैसा नहीं किया होता है ना कि इन्सान के मेरा खूटा मजबूत है आप ऐसे खूटे हैं कि उस पाए के तीन पाए ना भी हो और आप अकेले खूटे हो तो भी चीज अपनी जगा संबली रहेगी लेकिन आप जिनके लिए और ये आजकल आजकल आपको बहुत जादा फील हो रहा होगा कि आप जिस तरीके से लोगों के लिए और अपने लिए भी आप डिफेंसिव हो जाते हैं आप जिस तरीके से जिस चीज को करने के लिए ठंड जाते हैं वैसा आपको पेबैक मिलता नहीं और यह मुझे यहां पर आपकी लाइफ का सबसे वर्स्ट एक्सपिरियंस या बैड एक्सपिरियंस आपकी लव लाइफ का ही लग रहा है आप कुछ ऐसे लोगों के साथ पढ़ गये या इन्वाल्व हो गये जो आपको कुछ भी ना दे सके और अभी भी आपकी लाइफ में कुछ ऐसे ही लोग हैं जो इंते हाई सुस्त हैं अगर night of pentacles की बात की जाए तो उनके पास कुछ देने को तो है लेकिन आप इतना कुछ कर जाते हैं, इतना कुछ दे जाते हैं, इतना कुछ बोल जाते हैं इतना कुछ आपने साबित कर दिया है in terms of protecting, in terms of protection, in terms of giving, in terms of lending कि अगले के पास आपको आपके कैलिबर का देने के लिए कुछ नहीं होता हाँ ये जरूर है कि आपने बहुत सारे अपने passions, आपने बहुत सारे अपने aims, आपने बहुत सारे अपने plans, बास दफ़ा surrender भी के आपका worst experience ये भी है कि आप अपने लिए कम और दूसरों के लिए जादा जीते हैं अगर आप selfish होकर जीना शुरू कर दें तो शायद सब इनसान के बच्चे बनके रहें लेकिन यहाँ पर बिल्कुर clearly नजर आ रहा है कि जब आपको वैसे तो आप किसी को ये feel भी नहीं करवाते कि कोई आपके लिए कुछ करे लेकिन जब आप किसी को notice करवा देते तो आपकी irritation ज़रा ज़ादा बढ़ जाती है क्योंकि अगले के पास वाकई आपको satisfy करने के लिए कुछ नहीं होता ये मुझे बहुत strongly ongoing problem भी लग रही है आपके साथ बहुत सारे लोग अपना मुफाद पूरा करके मुझ मोड लेते हैं और ऐसा मुझ मोडते हैं कि जैसे वो पैदा ही मुड़ेवे मुझे साथ हुए थे और ये चीज़ आपको बहुत ज़ादा upset भी करती है और till date कर रही है with the seven of wands आपने अपनी जंग अकेली लड़ी और आपको ये लगता था कि जैसे आपके बहुत सारे खेरकौण मौझ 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 लेकिन वो तमाशवीन होते थे वो तमाशा देखने वाले लोग होते थे आपको अकेली जद्द जहिद में और स्ट्रगल में वो देख रहे होते थे और आपको ये लगता था कि नो, अर विट में बट दे वर नॉट और फिर वो आकिर में सिर्फ आपका सारा तमाशा हो जाने के बाद पूरी तमाम चीजे हो जाने के बाद वो ऐसे प्रिटेंड करते थे कि देखा हम तो कह रहे थे हम तुमाशा हमारे शम्मेशा पहले दिन से बट डे वर नॉट आपने बहुत सारी अपनी खौहशात को आज भी आप ये करते हैं कि आप अपने आपको अप पहले आप डिफेंड करते थे अब आपने अपने आपको गार्ड करना शुरू कर दिये तो आपकी लाइफ के बैड एक्सपिरियंसेज में ये है कि आपने अपनी जिन्दगी अपने हिसाब से कम और दूसरों के हिसाब से जादा जी है जनाब आपकी रीडिंग में 55 डबल आया है तो अपने अपनी परस्नालिटी में मेगा शिफ्ट शो की है चेंज के पॉइंट अफ यू से ट्रांस्फॉर्मेशन के पॉइंट अफ यू से आपने बहुत क्लेरली दिखाया है कि परस्नालिटी चेंज कैसे होता है परस्नालिटी में ग्रोध कैसे आती है अपने आपको बदला कैसे जाता है और आपने सबसे ज़ादा जंग सबसे ज़ादा आपकी जीत पहले लोग आपको फितना समझते होंगे पहले लोग आपको फड़े बाद समझते होंगे पंगे लेने वाले समझते होंगे लेकिन आपने जब कभी भी पंगा लिया है तो बाकी सब जितने भी तेल डाल रहे होते थे आपका अपना अकेले का हाथ ऐसा होता था कि अब मैं हूँ जरा मुझसे लड़ा कर दिखाओ तो लोग आपके खिलाफ बहुत पीट पीछे बाते भी करते होंगे लेकिन अब आपकी वही स्किल धाड़ पचाड़ कर देने वाली अब लोग उसको बहुत एप्रिशेट करते हैं इन फैक्ट लोग आपको यूज करते हैं कि यार अगर कोई मस्कला है न तो जरा उसको बला आप आज भी उसी महास पर हैं आप आज भी सबसे ज़ादा अगर आपको जंग करनी पड़ती है तो वह सबसे पहले अपने घर से करनी पड़ती है आपके घर में कुछ लोग ऐसे जरूर मौजूद हैं जो आपकी वैलियू को समझते तो हैं लेकिन आपको उस तरीके से बर पड़ते नहीं हैं और कहीं कहीं पर आपको लड़ना पड़ता है तो कहीं कहीं आपको खामोश होना पड़ता है कहीं कहीं आपको रोना पड़ता है तो कहीं कहीं पर आपको घुसा करना पड़ता है अपनों ही से बास दफ़ा आपको गता तालुकी करनी पड़ती है वह वह वो लोगों के नजरिये में बुरी थी और जब आप अपनी लाइफ के वर्स्ट एक्सपिरियंस से गुजर रहे थे तो उस वक्त वो लोगों के लिए बड़ी बेनिफिशल थी और अब कलेक्टिवली होकर आपके ओपर एक छाप लग गई है कि अगर आप किसी के साथ लड़ने के लिए खड़े हो जाएं तो आप उसको जिता कर ही दम लेंगे फाइफ फाइफ आपका नमबर आया है विच इस अ गुड साइन आप स्ट्रगलर लग रहे हैं मुझे सर्वाइवल लग रहे हैं मुझे लेकिन बात अच्छी है कि अब आपकी लाइफ आप अपने पॉइंट अफुसर डिजर्विंग वे में गुजार सकते हैं आपकी लाइफ का अच्छा एक्सपीरियंस यह रहा है लेट सी यहां से चेक करते हैं आपकी लाइफ के गुड एक्सपीरियंस आपकी लाइफ के अच्छे एक्सपीरियंस लिमिटेशन्स, फिर्स, कमपाशन यह तो आना ही था बुरे एक्सपीरियंस ओपॉलजी, फर्गिवनेस, कॉन्फलिक्ट, ट्रिगर्स मैंने कहा था अभी कुटा तालो की से कता तालो की बहतर है पहले मैं आपकी लाइफ के वर्स एक्सपीरियंस को रिफलेक्ट करूँ आपकी जिससे लग जाती है, जिससे आपकी लड़ा जाती है जिससे आपका कॉन्फलिक्ट हो जाता है आप आर्गिमेंट में पढ़ने के वज़ए खामोशी से वहाँ से अपनी काल आपके अंदर ये सलाहियत है कि अगर आप बोलने पर आएं तो आप अगले को चुप करा दें लेकिन आप चाहते नहीं क्योंके वन्स कॉन्फलिक्ट हो गया आप अगले को माफ नी कर सकते आपके अंदर ये प्रॉबलम है कि आप जब तक मुझसे सामने वाला शर्मिंदा होकर माफी ना मांगे आप तब तक माफ नी करते जबके आपने बहुत सारे लोगों को अपनी पीस के लिए अपने मेंटल पीस के लिए माफ कर दिया होगा लेकिन आपका वर्स्ट एक्सपीरियंस ये रहा है कि आप जिसके साथ आपकी लड़ गई जो आपको लड़ गया तो बस फिर वो आखरी हर्ट तक अपनी कबर तक लड़ा ही रहा आप से आप उसकी किसी भी बात पर जब तक वो नहीं मान ले कि उसने गल्टी किया आप उसको माफ नहीं कर सकते आपकी लाइफ के अच्छे एक्सपीरियंस में ये जरूर रहा कि आपने डर से मकाबला किया है आपको जिन चीजों से डराया जाता था खौफ दिलाया जाता था आपने उनी को फेस किया है आपको कहा जाता हुगा कि अगर तुम औरत हो तो तुमेनी करना चाहिए तुम लड़के हो तो लड़कों को ये बाद जेब नहीं देती लड़के दो शादिया नहीं करते, अफेर्ज में नहीं पढ़ते, सुट्टे नहीं लगाते, शराब नहीं पीते अगर तुम लड़की हो तो तुम सुट्टे नहीं लगा सकती, तुम लड़कों के साथ नहीं पढ़ सकती हैं और यहाँ स्टिरोटाइप बाते जो होती है लेकिन आपने हर उस लिमिटेसिन को तोड़के रख़ा अगर अगर आप खातून है तो आपको लोग बहुत मर्द मार कहते होंगे और अगर आप मर्द हैं तो आपको बहुत ही खतरनाक मर्द कहा जाता होगा कि बहुत ही तो किसी की भी नहीं सुनता लेकिन यहां मुझे ऐसा लग रहा है कि यहां फैमिनन एनरजी जरा जादा है क्योंकि यहां पे खातून का काड़ा है खातून आई है और उनको लिटरली लोग पकाड़ा है कि वो यह काम ना करें तो तो आट मींज कि आपने पंगे अच्छा अच्छा ऐसरी बात लिए है और व 뽑। मैंने पहले ही बात केहिए थी कि आपने ृस तरह के लोगों में से हैं कि मैने जो कुछ झ्छेले अब मैं अगले को न भालने को जहले दू। कंपाशन की इनर्जी है न complimentary की energy है आप अगले के शूज में जाके बहुत सारे लोग मुझे यहां पर empath लग रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि आप बहुत सारे लोगों में जाकर उनको deal कर पाते हैं मैंने पहले ही कह दिया था inner child, healing आपके बच्पन की चीज़ें जो कुछ आप orphan हो सकते हैं आप बहुत अरली एज में आप orphan हो गए हो जब सब कुछ लाइफ में सटल चल रहा हो तब आप orphan हो गए हो आपके parent में single parent में आपकी कोई वो की होगी आपने बच्पन में बहुत कुछ अपने parents के point of view से देखा होगा, face किया होगा और वो तमाम चीज़ें वो तमाम जखम जो हैं वो आपके, आपकी strength बने है हाँ कभी-कभी आपको रोना आता है, कभी-कभी आपको लगता है कि जिन्दगी का सबसे तल्ख तजर्बा था लेकिन जब आप अपनी जिन्दगी को एक brighter side पर देखते हैं और उन तमाम तल्खियों को एक blessing के point of view से देखते हैं जो आजकल आपकी जिन्दगी में है, आप कहते हैं कि okay fine, अगर ऐसी जिन्दगी होती तो ऐसा ही होना सबसे जादा बहतर है जिन्दगी में आजमाईशें और मुश्किलें होनी चाहिएं क्योंकि अगर reward इस point of view से मिलता है तो ये चीज़ होनी चाहिए बट कोई भी नहीं चाहता कोई भी नहीं चाहता कि वो यतीम हो कोई भी नहीं चाहता कि उसके parents वहें वो वक्स से पहले चले जाएं तो mutually आप मुझे मैंने पहले ही कह दिया था आप survivor लग रहें आप struggler लग रहें आप warrior लग रहें आपके अंदर है ये चीज़ लेकिन हाँ जिसने आपकी लड़ा दी आपने उसनों नहीं चाहड़ना ये आपका है और आपकी further energy चेक करते हैं आपकी life के worst and good experience आपकी life के worst और good experience चलिए जी पहले good experience सेट करते हैं और क्या energy है Soulmate Guilt Impatient Acceptance आपकी life के worst experience पे ये जरूरा के आपने कभी-कभी हालात की वज़ा से मैं worst experience इसलिए पहले पढ़ रही हूं ताके आपकी हिम्मत बंदी रहे क्योंके आपकी worst experience ही की basis आपकी good experience है ठीक है आपने बहुत सारे लोगों को body shaming, accusation, ilzामात लगाना, तपाना, tond करना, किसी ऐसी चीज़ पर दुखती रख पर पाँ रखना जो के वाकी बहुत insensitive बात हो आपको ऐसी चीज़ें सुनते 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 अपने बच्पन से आपके साथ ऐसा ज़रूर हुआ कि आप short cut की basis पर बहुत कुछ बनने की कोशिश में लग गए और आपको आपके अपनोंने कम accept किया आपको आपकी society ने आपके work place पर, आपके social place पर, आपकी university college जो आपकी family से हटके, relative से हटके दुनिया थी, वहाँ पर लोगों ने आपको accept किया बहुत तगदो की आपने अपको proof कराने के लिए जो कि आपकी life का worst experience ज़रूर रहा लेकिन वही worst experience आपको कुछ बना गया आप impatient थे लेकिन उस दौरान जो कुछ भी आपके inner wounds आपको तकलीव देते रहते थे आप उसको संभालते थे, परेशान रहते थे, रोते थे, पिटते थे, कोछ भी करते थे लेकिन आप लगे रहते थे, बहुत सारी जगाओं पर आपने rejection face की appearance point of view से, काम के point of view से, qualification abilities के point of view से लेकिन आप डटे रहे और ये आपको phase जब भी अपनी जिन्दगी का याद आता है तो आपको बहुत तकलीव भी होती है अच्छे experience में ये रहा कि आप अपने soulmates से मिले और उस soulmates से मिलने के बाद आपको कोई guilt नहीं है जैसे मैंने पहले ही कह दिया था कि आपको अपनी choices पर बहुत फखर है for example आपको अपनी love choices पर बहुत फखर है कि मैंने मेरी महबबत है, मेरी choice है तो ये आपने सबसे अच्छा experience out of so many experiences जो आपका सबसे अच्छा experience है वो आपकी महबबत है और वो क्यों है क्योंकि सारे भंडे तो होई रहे थे बुरे उनसमें जो सबसे बड़ा भंडा हुआ हो आपकी love life में भी हुआ लेकिन उस love life में out of so many challenges this was the most beautiful phase of your life इसमें आप शायद किसी एक ऐसे person का भी खयाल रखते होंगे जो बिलकुल left out था उसको लोगों ने छोड़ा वा था this could be your mother, this could be your elder sister this could be like कोई ऐसा इसा इनसान जो के जिसे अपनी जिन्दगी छोड़ी भी थी या ये आप खुद भी हो सकते हैं एक ऐसा इनसान आपके अंदर का ही जो के rejected था लेकि जब आपको महबत हुई तो आप इस phase में आ गए आपको आपके lover ने एक angel feel कर आया कि आप उसकी जिन्दगी में कितने important है और फिर जो आपके अंदर एक beauty और एक aura आपके अंदर निकल कर आया उसने आपकी जिन्दगी को सबसे best experience दिया release although आपकी love life भी इतनी happening नहीं रही लेकिन आप बहुत सारे traumatic phase में रहते रहे हैं और उस traumatic phase में रहते हुए जो मुझे सबसे ज़ादा लगता है कि out of so many losses जो के parents, siblings, family, elders उन सब loss में आपको अपनी महबत की अपनी प्यार की जिन्दगी को भी दफन करना पड़ा क्योंके आपको नहीं मिला हो ठीक है ये बात में आपको clearly बतातो let's see आपकी love life आपकी love life में worst experience और bad experience और अच्छा experience let's see free yourself finances and career good experiences let your friends help you unrequited love आपको अपनी value का पता चल गया है आप वहां नहीं रुपते जहां पर आपको वैसा feel नहीं कराया जाता जैसे एक महबत करने या lover को feel कराना चाहिए चाहिए आप married ही क्यों ना हो आपने अपनी love life में friends को बहुत use किया है use से मुराद ये कि आप अपनी love life को अपने friends के साथ discuss करके अच्छा feel करते थे और उनकी भी love life similarly to yours थी और उसकी basis पर ये होता था कि आपके पास हमेशा अपनी love life जो के day to day traumatic होती चली चली गई उसको discuss करने के लिए उस गम को गलत करने के लिए दोस मौजूद थे आपकी love life में worst experience ये रहा कि आप में और आपके person में finances और career का बहुत major difference था आप में हो सकता है या उन में हो सकता है कि अब हम इस रिष्टे में नहीं रहेंगे वरना आप फिर कभी इस रिष्टे से नहीं निकल पाते है और bottom of the deck आपकी love life में let go of control issues शायद आप खुद भी ऐसे हैं कि यार अगर किसी को बांद के रखा तो क्या महबत की वही वाली बात कि अगर जिद होती तो बाहों में होत इर्फान खान का डायलोग है ना तो ये आपकी life के हर aspect से मैंने निकाला है कि आपकी life के good experience और आपकी life के bad experience इस वक्त आप किस तरह की energy में है वो चेक कर लेते हैं और फिर मैं reading को end करती हूँ ठीक है let's see आपकी life के good और bad experiences मैंने अभी read किये हैं तो let's see कि आप अभी इस वक् आपको मैंने चेक किये तो anxiety और dough to value आया है शायद आप restless रहते हैं आपको सब कुछ मिलता है लेकिन आप past में रहते हैं ठीक है let's see एक good experience और एक bad experience की तरह चलिए जी अब आपके इस energy में fourth chakra archangel raphael angel of strength wow that means के आप हर लिहाज से अपने अंदर warrior है जो बात मैंने जहां से शुरू की ती वहीं पर ये end हो रही है you are a very strong person and fourth chakra that means your heart your throat I mean it's very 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 strong वही बात है जब मैंने कहीं थी किसी को अपने आपकी बात मनवानी होती हुए तो बुलाते हुए उसको बुला लो उसने तुन को कायल करकी दम करना है तो यह बात है you are very strong and right now in these days ongoing days you are dealing with your life very beautifully be in that energy and जो दिल में आए बोल दिया करें all right take very best care of yourself bye bye